स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर आप अपने Sapne me Bhagwan Shri Vishnu की खंडित मूर्ति देखते हैं तो ये सपना अच्छा नहीं माना गया है। ऐसा सपना देखने पर आपको अचानक से ही आपके कार्य क्षेत्र में असफलता और अनेक बाधाएं देखने को मिलेंगी और आपको जीवन के हर क्षेत्र में नुकसान ही हाथ लगेगा। इसीलिए अगर आप Sapne me Bhagwan Shri Vishnu की खंडित मूर्ति देखते हैं तो आपको किसी भी कार्य को करने से पहले ये निश्चित कर लेना चाहिए कि उसको करने से आपको कोई हानि ना हो। कोई भी कार्य करने से पहले आपको अच्छे तरीके से समझ बूझ कर ही कार्य करना है, नहीं तो आपको हानि हो सकती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी भी समस्या का समाधान ना हो। ऐसा सपना देखने के बाद आपको भगवान श्री विष्णु की उपासना करनी चाहिए, जिससे इस सपने के बुरे फल में कुछ कमी जरूर आएगी।